आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, मक्का के दाने के बीज पत्र को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों, हमें यहाँ पर बताना है कि जो मक्के के दाने का बीज पत्र होता है, इसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों, हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें पहला है मूलांकुर चोल, दूसरा है प्रांकुर चोल, तीसरा विकल्प है स्कुटेलम और चौथा और आखिरी विकल्प है प्रांकुर। तो दोस्तों, जो मक्का होता है, ठीक है, क्या होता है, जो मक्का है यह एक बीजपत्री, ठीक है, क्या होता है, एक बीजपत्री बीज होता है, यानी कि इसके बीज में एक ही बीजपत्र होता है और इसका जो बीजपत्र होता है, ठीक है, इसे स्कुटेलम कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, अगर बात करें विकल्पों की तो पहला है मूलांकुर चोल। तो दोस्तों, जो मूलांकुर होता है, ठीक है, क्या होता है मूलांकुर, यह एक सुरक्षात्मक परत के द्वारा ढका होता है, ठीक है, इस परत को क्या कहते हैं, मूलांकुर चोल कहा जाता है। दूसरा है प्रांकुर चोल। तो दोस्तों, जो प्रांकुर होता है यह शंकु आकार के, ठीक है, शंकु आकार के एक सुरक्षात्मक, ठीक है, सुरक्षात्मक आवरण के द्वारा, ठीक है, क्या होता है, ढका होता है, ठीक है, इस आवरण को क्या कहते हैं, प्रांकुर चोल कहते हैं। तीसरा है स्कुटेलम। तो दोस्तों, मक्का के बीज पत्र को क्या कहा जाता है, स्कुटेलम कहा जाता है। और प्रांकुर, तो दोस्तों जो मक्का होता है इसमें भ्रूणीय अक्ष का बाह्य सिरा, ठीक है, जो होता है यह बाह्य सिरा एक मोटे सिरे की ओर होता है, ठीक है, मोटे सिरे की ओर होता है और इसे क्या कहते हैं, प्रांकुर कहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारे प्रश्न का सही उत्तर होगा कि मक्का के दाने के बीज पत्र को स्कुटेलम कहते हैं। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।